हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल GyanVeer 71 में। दोस्तों आज हम नंबर सिस्टम चैप्टर में इस प्रकार के क्वेश्चंस को ट्रिक के माध्यम से सॉल्व करेंगे जो कि हेल्पफुल रहेंगे आपके आने वाले HP TET JBT के एग्जाम के लिए। यह क्लास टू की नेक्स्ट क्लास 2.2 रहेगी, तो जो भी क्लास टू या क्लास 2.1 वाली वीडियो को देखना चाहता है वह चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के या फिर इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के उन वीडियोस को देख सकता है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लास टू और क्लास 2.1 वाली वीडियो का लिंक दिया हुआ है, तो आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करके उन वीडियोस को देख सकते हैं। साथ ही में दोस्तों जो भी पहली बार हमारे चैनल पर वीडियो को देख रहा है वह चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा बेल आइकन को जो है वो प्रेस कर ले ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। चलिए दोस्तों सॉल्व कर लेते हैं पहले क्वेश्चन से। इस प्रकार के क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए हमारे पास जो ट्रिक रहता है वो क्या रहता है, सबसे पहले हमें क्या करना होता है, जो पहली संख्या होती है वो लिखनी होती है, पहली संख्या प्लस और इसके बाद अंतिम संख्या। अंतिम संख्या क्या है यहाँ पर, पहली संख्या कौन सी है वन, और यहाँ पर अंतिम संख्या यहाँ पर कितनी है दस, और बटे में क्या लिखना होता है, बटे में टू अपॉन टू और मल्टीप्लाई और उसके साथ गुणा क्या करना होता है, जितनी ये संख्याएं हैं एक दो तीन और ये कहां तक जा रही हैं दस तक। मतलब हमारे पास संख्याओं का नंबर कितना है यहाँ पर एक दो तीन, ऐसे करते करते आगे तक ये कितनी संख्याएं हैं दस तक हैं। तो यहां पर वो लिखेंगे पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या upon two into numbers of terms, मतलब कितनी संख्याएं जो है हमारे पास रहती है। तो एक से लेकर दस तक हमारे पास कितनी संख्याएं रहती हैं तो वो रहेंगी दस। तो अब जो है इसको सॉल्व करेंगे, दो से इसको काट लीजिए, दो पंजे दस, तो कितना हो गया, इसको प्लस कर लेंगे तो ग्यारह इंटू फाइव, तो कितना आ गया हमारे पास फिफ्टी फाइव। फिफ्टी फाइव जो है हमारे पास क्या रहेगा, आंसर रहेगा। चलिए देख लेते हैं ऑप्शन में कौन सा सही रहेगा। ऑप्शन बी जो है इसके लिए राइट आंसर जो है वो सही रहेगा। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है, एक से लेकर बीस तक सभी संख्याओं का योग फाइंड करने के लिए बोला गया है। तो एक से लेकर बीस तक की सभी संख्याओं का योग जो है वो क्या होगा। तो पहले क्वेश्चन में देखिए one plus two plus three और ये कहां तक जा रहे हैं बीस तक, इन सभी संख्याओं का योग जो है वो क्या होगा। तो इसको भी उसी ट्रिक के माध्यम से सॉल्व करेंगे। सबसे पहले क्या लिखेंगे, पहली संख्या, उसके बाद अंतिम संख्या यहां पर कौन सी है बीस है, और बटे में कितना लिखना होता है अपॉन टू, कितना लिखना होता है टू को लिखना होता है।
तो क्या जो है ट्रिक आपके पास क्या रहेगा, पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या अपॉन मतलब बटे में टू इंटू गुणे में क्या लिखना होता है, जितनी संख्याएं हो। तो एक से लेकर बीस तक हमारे पास कितनी संख्याएं हैं, एक दो तीन ऐसे करते करते बीस तक हमारे पास कितनी संख्याएं हैं, तो कितनी संख्याएं रहेंगी, बीस ही हमारे पास जो है वो संख्याएं रहेंगी। अब इससे काट दीजिए इसको, ठीक है। अब जो है ये कितना हो जाएगा, बीस और एक इक्कीस मल्टीप्लाई में दस, तो कितना हो जाएगा दो सौ दस हमारे पास आंसर रहेगा। तो कौन सा रहेगा आंसर में, ऑप्शन बी हमारे पास राइट आंसर जो है वो रहेगा। तो चलिए बात कर लेते हैं अब अगले क्वेश्चन की। अब इस क्वेश्चन को देखिए, एक से लेकर साठ तक सभी संख्याओं का योग जो है वो क्या होगा। जब हम इन सभी संख्याओं को प्लस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा। इसको भी, इस क्वेश्चन को भी हम ट्रिक के माध्यम से ही सॉल्व करेंगे। ट्रिक जो है दोस्तों पुराना वही रहेगा। पहली संख्या, पहली संख्या हमारे पास क्या है, एक प्लस अंतिम संख्या, अंतिम संख्या कितनी है साठ, अपॉन मतलब बटे में दो इंटू मतलब टू इंटू मतलब गुणे में नंबर ऑफ टर्म्स मतलब कितनी संख्याएं हैं हमारे पास, एक दो तीन ऐसे करते करते साठ तक हमारे पास कितनी संख्याएं रहेंगी, तो साठ ही हमारे पास जो है संख्याएं रहेंगी एक से लेकर साठ तक। तो इसको काट दीजिए, तो कितना आएगा हमारे पास, इसको सॉल्व करके ये हो गया साठ और एक इकसठ इंटू थर्टी। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर तीन एकम तीन अठारह और अठारह सौ तीस। देखिए हमारे पास क्या जो है ऑप्शन में दिए गए हैं, जी हाँ ऑप्शन में सी इसका, इसके लिए राइट आंसर जो है वो रहेंगे। तो दोस्तों जब जो है आप एक या दो बार इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस जो है वो कर लेंगे तब जो है आप इन क्वेश्चनों को मात्र जो है दो और तीन सेकंडों में ही सॉल्व कर लेंगे। चलिए बात कर लेते हैं अब अगले क्वेश्चन की। चलिए इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं उसी ट्रिक के माध्यम से। तो एक से लेकर सौ तक की सभी संख्याओं का जो है वो योग जो है वो क्या रहेगा। तो एक से सौ तक सभी संख्याओं का योग जो है वो क्या रहेगा, इसको फाइंड करने के लिए हम उसी ट्रिक का जो है वो यूज करेंगे जिसका हमने पहले वाले क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए किया है। तो इसके लिए पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या यहां पर कौन सी है, hundred upon two into numbers of terms, कितनी संख्याएं हैं, तो एक से लेकर सौ तक हमारे पास कितनी संख्याएं होंगी, सौ ही हमारे पास जो है वो संख्याएं होंगी, हंड्रेड जो है हमारे पास संख्याएं रहेंगी। अब इसको जो है काट दीजिए, कितना हो जाएगा पचास। अब जो है इसको सॉल्व कर लेते हैं, सौ और एक एक सौ एक इंटू पचास, मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो जीरो फाइव जीरो फाइव, तो ये हमारे पास राइट आंसर जो है वो रहेगा। तो देख लेते हैं ऑप्शन में कहां पर जो है, ये देखिए ऑप्शन डी जो है इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर जो है वो रहेगा। चलिए देख लेते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन को। दोस्तों इस वाले क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक देखिए, यहां हमें एक से लेकर पचहत्तर तक, वन से लेकर सेवेंटी फाइव तक जो है संख्याओं का योग जो है वो नहीं पूछा गया है। एक से लेकर पचहत्तर तक जितनी भी संख्याएं आती हैं उनका योग जो है वो नहीं पूछा गया है, बल्कि उसकी बजाय जो है हमें बीच में से संख्याओं का योग पूछा गया है। इक्कीस, बाईस, तेईस, लेकिन ये संख्याएं जो है वो कैसी हैं, क्रम में है। इक्कीस के बाद बाईस, बाईस के बाद तेईस, तो ये बीच में से ली गई संख्याएं हैं, मतलब एक से स्टार्ट नहीं है। उसके बजाय जो है कहां से स्टार्ट की गई है, यहां पर गिनती जो है वो इक्कीस से स्टार्ट की गई है। तो इक्कीस से लेकर पचहत्तर तक की सभी संख्याओं का योग जो है वो क्या होगा, इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को भी हम उसी फॉर्मूले की सहायता से या उसी ट्रिक के माध्यम से सॉल्व करेंगे। तो क्या रहेगा, उसके उसकी फॉर्मूले का यूज कर लेते हैं। तो पहली संख्या, तो इसमें पहली संख्या कौन सी रहेगी, इक्कीस, क्योंकि दोस्तों इस वाले क्वेश्चन में जो क्वेश्चन स्टार्ट हुआ है वो कहां से हुआ है, इक्कीस, और पूछा भी गया है इक्कीस से लेकर पचहत्तर तक की सभी संख्याओं का योग जो है वो क्या होगा। तो यहां पर पहली संख्या कौन सी है, यहां पर देखिए इक्कीस, और अंतिम संख्या कौन सी है, सेवेंटी फाइव। पहली संख्या कौन सी रहेगी, ट्वेंटी वन, और अंतिम संख्या कौन सी रहेगी, सेवेंटी फाइव, और बटे में कितना रहेगा, टू। इक्कीस प्लस पचहत्तर अपॉन बटे में कितना रहेगा, टू इंटू, और इक्कीस से लेकर हमारे पास पचहत्तर तक कितनी संख्याएं रहती हैं, इसको आप कैसे निकाल सकते हैं, एक से लेकर कहां तक, एक से लेकर बीस तक हमारे पास बीस से आगे ही ना, तो एक इससे पचहत्तर में से हम किसको माइनस करेंगे, बीस को यहां पर कम करेंगे, तो कितना आ गया फिर हमारे पास फिफ्टी फाइव। तो इक्कीस से लेकर पचहत्तर तक हमारे पास कितनी संख्याएं रहेंगी, वो रहेगी फिफ्टी फाइव, पचपन। अब जो है इनको प्लस कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा, ninety six upon two into fifty five, कितना आ गया हमारे पास, इसको हटा देते हैं यहां से, दो चुके आठ और एक नौ, दो अठे सोलह। तो जब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जो आएगा वो क्या रहेगा, वो रहेगा ऑप्शन सी, दो हजार छह सौ चालीस हमारे पास राइट आंसर जो है वो रहेगा।
दोस्तों आपने जो है मल्टीप्लाई करके देखना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके देखना है 48 और 55 को, क्या आपके पास यही आंसर आता है? यही आंसर जो है आपके पास आएगा। तो इसके लिए राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी। चलिए बात कर दोस्तों इस वाले क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक देखिए, क्या पूछा गया है, 60 तक सभी सम संख्याओं का योग। ठीक है, सभी 60 तक सभी सम संख्याओं का योग। तो दोस्तों 1 से लेकर 60 तक जो है हमारे पास सम संख्याएं कौन कौन सी रहेंगी वो देखते हैं। तो पहली संख्या कौन सी होगी सम संख्या, 2, ठीक है, प्लस में, या क्योंकि सम संख्याओं का बोला गया है योग, ठीक है। अगली सम संख्या 4, 6, ऐसे करते करते 4 6 एस 2 4 6 ऐसे करते करते हमारे पास अंतिम जो है, क्योंकि हमें जाना कहां तक है, 60 तक, और 60 हमारे पास क्या रहेगी, सम संख्या जो है वो रहेगी। तो 60 तक हम चले जाते हैं, ठीक है, तो ये रहेगी। अब देखिए दोस्तों यहां पर क्या रहेगा, ये जो है समान अंतर पर जो है ये संख्याएं दी गई हैं, दो, दो के बाद 4, तो अंतर जो है वो कितना रहेगा इन दोनों में, कितने का, 4 में से 2 को घटाया जाता है तो 2 का अंतर है, 6 में से 4 को घटाया जाता है तो कितने का अंतर है, 2 का, तो 2 2 के अंतर अंतराल पे जो है ये संख्याएं दी गई हैं। तो इसमें भी वही फॉर्मूला जो है वो यूज होगा जो हम जो है पहले कर रहे थे, उसी फॉर्मूले को हम यूज करेंगे। यहां पर पहली संख्या कौन सी होगी, अब जो है इसको नहीं देखना है, ठीक है, अब इसको देखना है क्योंकि यहां पर क्या बोला गया है, सम संख्याओं का योग। तो हमने ये वाला जो है, इस वाले ये जो नीचे हमने बनाया है इसी को हमने यहां पर देखना है, क्योंकि यहां पर हमने क्या लिया है, 60 तक सम संख्याएं ली हैं। तो पहली सम संख्या कौन सी होगी, 2, अंतिम सम संख्या कौन सी होगी, 60। पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या अपॉन यहां पर नीचे बटे में 2 और एक, 2 से लेकर 60 तक, 60 तक देखिए दोस्तों, जब हम 1 से 60 तक जो है देखते हैं तो हमारे पास 30 संख्याएं जो है वो क्या रहती हैं, सम संख्याएं रहती हैं, और 30 ही क्या रहती है, विषम संख्याएं रहती हैं। ये देखो सम संख्याएं और 30 ही हमारे पास क्या रहती हैं, विषम संख्याएं। अब कैसे रहती हैं ये भी आपने देखना है। तो ये देखिए 1 2 3 4, यहां पर हम 60 तक जो है वो पहुंच जाते हैं। ये देखिए पहली कौन सी संख्या हुई, विषम संख्या, ये कौन सी हुई, सम संख्या, ये कौन सी होगी, विषम संख्या, ये कौन सी हुई, सम संख्या। तो ये देखिए सम संख्या, सम संख्या, तो मतलब 60 तक जो है ये कौन सी होगी, सम संख्या। तो हम तो देखिए दोस्तों 60 तक जो है हमारे पास कितनी जो है 30 जो है वो सम संख्याएं रहती हैं और 30 जो है वो विषम संख्याएं रहती हैं। तो हमसे पूछा क्या गया है, 60 तक सभी सम संख्याओं का योग। तो 60 तक जो है हमारे पास सम संख्याएं कितनी रहेंगी, 30 जो है वो रहेंगी। तो यहां पर मल्टीप्लाई किससे करेंगे हम, 30 से करेंगे।
मल्टीप्लाई किससे करना होता है, तो जितनी हमारे पास संख्याएं रहती है, तो दो से लेकर साठ तक हमारे पास कितनी जो है सम संख्याएं रहती हैं, तो वो कितनी रहेंगी, तीस ही रहेंगी। अब इसको काट दीजिए, पंद्रह दूने तीस, अब जो है साठ और दो बासठ, और मल्टीप्लाई में पंद्रह, मल्टीप्लाई कीजिए, यहां पर लिखेंगे हम नौ सौ तीस। तो इसमें देखिए कौन सा हमारे पास, तो यहां पर देखिए दोस्तों, यहां पर हमने ऑप्शन में इसको नहीं लिखा था, तो यहां पर ऑप्शन जो है आप इसको बना लीजिए ऑप्शन। तो इसी के हिसाब से हमारे पास राइट आंसर जो है वो कौन सा रहेगा, ऑप्शन डी नौ सौ तीस हमारे पास राइट आंसर जो है वो रहेगा। चलिए बात कर लेते हैं अब, ये कितना है नौ सौ तीस, तीन है ये नौ सौ तीस, ठीक है। बात कर लेते हैं अब अगले क्वेश्चन की। दोस्तों इस वाले क्वेश्चन को देखिए, यहां पर क्या बोला गया है, अस्सी तक सभी विषम संख्याओं का योग। अब जो है ये देखिए यहां पर हम जो है लिख देते हैं अस्सी तक सभी विषम संख्याओं का योग। तो देखिए यहां से एक से जो है इसको स्टार्ट कर लेते हैं, एक दो तीन, अगर यहां पर अस्सी तक जो है वो संख्याएं जा रही हैं तो हमें जो है पहले हम इसको लिख लेते हैं, ठीक है। अब हम क्वेश्चन को देखते हैं, अस्सी तक सभी विषम संख्याओं, यहां पर पहले हमने एक से लेकर अस्सी तक जो है सभी संख्याएं लिख ली। अब देखिए एक, एक से लेकर अस्सी तक जो है सभी विषम संख्याओं, तो अब जो है इसमें से केवल हम विषम संख्याएं जो है वो बाहर निकाल लेते हैं। तो विषम संख्याएं कौन सी रहती हैं, एक रहेगी, उसके बाद दो कौन सी संख्या रहेगी सम, उसको नहीं लेंगे, उसके बाद तीन, उसके बाद ऐसे करते करते चले जाएंगे पांच सात, उसके बाद ऐसे करते चले जाएंगे, और अंतिम संख्या कौन सी रहेगी। अब जो है अस्सी देखिए, अस्सी कौन सी संख्या है यहां पर, तो अस्सी रहेगी हमारे पास सम संख्या। अब अस्सी से हमें आगे जाना नहीं है क्योंकि क्या बोला गया है, अस्सी तक ही बोला गया है, तो हमें अस्सी से पीछे देखते हैं तो उन्यासी जो है वो हमारे पास क्या रहेगी, विषम संख्या। अब जो है क्या बोला गया है, अस्सी तक सभी विषम संख्याओं, तो अब जो है इनका विषम संख्याओं का क्या पूछा गया है हमसे, योग जो है वो पूछा गया है कि क्या रहेगा। अब देखिए यहां पर अंतर देखिए इनमें, इनके बीच में तीन में से यहां इन दोनों का अंतर कितना रहेगा, तो अंतर रहेगा दो दो का जो है वो अंतर रहेगा। तीन में से एक को घटाएंगे दो आएगा, पांच में से तीन को घटाएंगे दो आएगा, सात में से पांच को घटाएंगे दो, तो दो दो का जो है वो अंतर रह रहा है। तो जहां पर अंतर समान जो है वो अंतर रह रहा हो वहां पर हम उसी फॉर्मूले का यूज करेंगे।
और वही आपके लिए ट्रिक भी रहेगा। तो क्या जो है वो रहेगा पहली संख्या। तो इसमें पहली संख्या जो है दोस्तों वो कौन सी रहेगी, इसको साफ कर देते हैं यहाँ पर। पहली संख्या जो है वो कौन सी रहेगी, यहां पर, यहां देखिए पहली संख्या जो है वो कौन सी रहेगी, वन प्लस अंतिम संख्या सेवेंटी नाइन अपॉन टू और एक से लेकर एक से लेकर एट्टी तक, ठीक है, अस्सी तक जो है हमारे पास चालीस जो है वो कौन सी संख्या रहती है, सम संख्याएं, और चालीस ही कौन सी रहती हैं, विषम संख्याएं। तो हमें कौन सा लेना है, हमें हम बात कर रहे हैं विषम संख्याओं की। किसकी बात कर रहे हैं, विषम संख्याओं की। तो एक से लेकर अस्सी तक जो है हमारे पास विषम संख्याएं कितनी रहेंगी, वो रहेंगी चालीस। ठीक है, अब इसको काट दीजिए, कितना आ गया एटी, इसको प्लस कर लेते हैं एट्टी इंटू ट्वेंटी, तो कितना आ गया जीरो जीरो और आठ दूने सोलह। ये जो है हमारे पास अंश जो है वो रहते हैं, रहता है। तो ये देखिए कहां पर जो है ये अंश ऑप्शन में दिए गए हैं। इसके लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए जो है वो राइट आंसर रहेगा। चलिए बात कर लेते हैं अगले वाले क्वेश्चन की। दोस्तों ये वाला क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क में रहेगा। साठ तक सभी विषम संख्याओं का योग जो है वो क्या रहेगा, तो इसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमें बताना है। ऑप्शन में ऑप्शन आपके पास दिए हैं, यहां पर देखिए तो साठ तक जो है सभी विषम संख्याओं का योग जो है वो क्या रहेगा, तो इस वाले क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमें बताना है। चलिए बात कर लेते हैं अब जो है अगले क्वेश्चन की। दोस्तों इस वाले क्वेश्चन को देखिए, इस प्रकार का क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। पांच के प्रथम दस गुणजों का योग, मतलब पांच का पहाड़ा, जैसे पांच, ठीक है, पांच दूने दस, पांच पंद्रह, ऐसे करते करते कहां तक, प्रथम दस तक, पांच दस पचास, ठीक है। तो क्या बोला गया है, पांच के प्रथम दस गुणजों का योग, इनका जो है योग जो है हमें फाइंड करना है। तो सबसे पहले उस फॉर्मूले, इस फॉर्मूले का जिसका यूज हमने पहले किया है उसका यूज हमें कहां करना होता है, जहां पर समान अंतर जो है वो दिया गया हो। तो दस में से पांच, पांच का अंतर है, यहां पर भी देखिए पांच का अंतर है, तो समान जो है वो अंतर है। अब देखिए यहां पर भी प्रथम संख्या कौन सी होगी, पहली संख्या पांच है, अंतिम संख्या पचास है, अपॉन टू और बटे में दो, और मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितनी संख्याएं रहती हैं, क्योंकि दस गुण बोला गया है, तो दस गुण कौन कौन से हैं, पांच, पांच दूनी दस, पांच पंद्रह, पांच बीस, ऐसे करते करते पांच दाम पचास, ठीक है। तो कितनी संख्याएं हैं, एक दो तीन, ऐसे करते करते हमारे पास संख्याएं कितनी आएगी, ये कितनी संख्या है, दस तक बोला गया ना, तो कितनी संख्याएं रहेगी, दस ही हमारे पास जो है वो संख्याएं रहेगी। पांच का पहाड़ा है, पांच एकम पांच, पांच दूने दस, पांच तिया पंद्रह, अगली संख्या पांच के बीस, पांच बजे पच्चीस, ऐसे चलते जाएगी और पांच दस पचास, तो कितनी संख्याएं हैं, दस संख्याएं हैं। ठीक है, अब इसको काट देंगे, दो पंजे दस। ठीक है, अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो पहले इनको प्लस करेंगे तो कितना हो गया, पचपन इंटू फाइव पच्चीस, दो सौ पचहत्तर, टू हंड्रेड सेवेंटी फाइव। देखेंगे क्या जो है ऑप्शन में, ये देखिए दोस्तों ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर जो है वो रहा है। तो दोस्तों अगर आपको इस प्रकार के क्वेश्चन जो है वो मिलते हैं तो आप जो है इसी मेथड के द्वारा उन क्वेश्चनों को सॉल्व करने की कोशिश करें। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों आज हमने क्वेश्चनों को ट्रिक के माध्यम से जो है वो सॉल्व किया है। वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमें जरूर बताना है और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है। धन्यवाद दोस्तों।